फोटो क्लिक करवा लेते ना। हम्म।
सही दिख रहा है अब? है
सही दिख रहा है।
सही दिख रहा है? चलो ठीक है,
फिर से बनाओगे अब क्लास?
फिर से बनेगा वो क्या। चलो दोस्तों नमस्कार, आज हमारे court fees act 1870 की सेकंड लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं। हमने सेक्शन 11 तक कवर कर लिया था, आज सेक्शन 12 से लेके आज हम कोशिश करेंगे कि पूरा एक्ट खत्म हो जाए इस क्लास में, ठीक है। तो सेक्शन 12 क्या बोल रहा है भैया? सेक्शन 12 ये वाली बात कर रहा है कि सेक्शन 12 बोलता है कि आपका मूल्यांकन संबंधी अगर कोई प्रश्न का विनिश्चय करना है, डिसीजन मेकिंग पावर की बात करता है। अगर वैल्यूएशन संबंधी अगर कोई क्वेश्चन है तो सबसे सीधी बात कि अगर वैल्यूएशन से अगर कोई क्वेश्चन बन रहा है आपका, वैल्यूएशन से अगर कोई क्वेश्चन अराइज होता है, ठीक है, तो उस पर डिसीजन किसका रहेगा, उस पर डिसीजन किसका रहेगा, तो court का डिसीजन क्या रहेगा, फाइनल रहेगा। आपका जो सबसेक्शन फर्स्ट बात करता है वो यही करता है, every question relating to valuation purpose to determine amount of the chargeable under the chapter plaint and memorandum shall be decided by court. और जो court का फाइनल डिसीजन रहेगा वो दो चीजों पे रहता है, एक तो आपके रहता है प्लेंट्स पे और दूसरा आपका रहता है मेमोरेंडम ऑफ अपील पे, मेमोरेंडम ऑफ अपील पे, ठीक है। पहला वाला ये बोलता है, लेकिन इसका प्रोवाइजो कुछ अलग ही बात बोल रहा है जो कि सेक्शन 10 के 2 से रिलेटेड, पैरा 2 से रिलेटेड करता है। क्या रिलेट करता है कि यदि किसी, यदि किसी अपीलेट court ने, यदि किसी रेफरल court ने, यदि किसी रिवीजन court के पास जो आपका प्लेंट है वो जाता है, जो आपका सूट है वो जाता है, और अगर वो डिक्लेयर कर देते हैं जो प्रश्न का विनिश्चय जो कि वहां से जो पीछे वाले निचले वाले court ने आपका जो क्या बोला था प्रश्न का विनिश्चय क्या कर दिया, गलत कर दिया, और अगर अपीलेट court ने, रिवीजन court ने, रेफरल court ने अगर आपका ये क्वेश्चन अमाउंट ऑफ क्वेश्चन ये क्या करा है, इनने डिक्लेयर किया है और ये क्या निकला है, आपकी ओरिजिनल वैल्यू से क्या निकला है, अधिक निकला है, तो पक्षकार से क्या कर सकता है, वो पार्टी से डिमांड करेगा, एडिशनल की डिमांड करेगा। किसकी डिमांड करेगा, पार्टी से बोलेगा कि आप और fees पे कर दीजिए। मतलब court को अगर लगता है कि अपील में जो भी fees है अगर वो कम थी और उससे court की रेवेन्यू को क्या पहुंचा है, नुकसान पहुंचा है, तो वो क्या करेगा, आपसे एडिशन fees मांग सकेगा। क्लियर सेक्शन 11, ठीक है। सेक्शन 13 पे बात कर लेते हैं और सेक्शन 13 रिफंड के बारे में बात करता है कि अगर आपने मेमोरेंडम ऑफ अपील में अगर कोई fees भरी है तो अगर आप दूसरी जगह ही जाते हो तो हम आपको क्या कर देंगे, वो fees वापस कर देंगे। मतलब अगर रिफंड के बारे में अगर मैं बोलूँ तो रिफंड के बारे में अगर हमें पढ़ना है तो हमें सेक्शन 13 में पढ़ने मिलेगा, हमें सेक्शन 14 में पढ़ने मिलेगा, हमें सेक्शन 15 में पढ़ने मिलेगा और हमें सेक्शन किसमें मिलने वाला है, 16 में पढ़ने मिलने वाला है। जो सेक्शन 13 है वो अगर इसकी हेडिंग तो क्या लिखी है, उसकी हेडिंग तो लिखी है भैया मेमोरेंडम ऑफ अपील के बारे में बात करता है। किसके बारे में? मेमोरेंडम अपील। लेकिन मेमोरेंडम ऑफ अपील की जब पहली वाली लाइन जब आप देखने जाओगे तो अपील या वाद पत्र में जो कि सीपीसी में वर्णित आधारों में से आधारों पर निचले court द्वारा नामंजूर कर दिया। पहली चीज तो ये बोला है कि भैया आप कहाँ गए थे? लोअर court में गए थे। आप कहाँ गए थे? लोअर court में गए थे, जो कि सीपीसी का आपका सेक्शन कौन सा बात करता है, 15 बात करता है कि आपको सबसे पहले किसमें जाना है, निचले स्तर वाले court पे जाना है। ठीक है, तो आप कहाँ गए थे और वहां पे क्या कर दिया, आपका जो, जो सूट था, जो आपका प्लेंट था, जो आपकी अपील थी, वो क्या कर दी गई, आपकी अपील और इन सबको क्या कर दिया गया, रिफ्यूज कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया, नामंजूर कर दिया गया। पहली चीज तो नामंजूर कर दिया गया है, वो भी कहाँ का प्रोविजन है, आपके सीपीसी का सेक्शन 15 वाला प्रोविजन है। मतलब सीपीसी में अगर ग्राउंड है उसको नामंजूर करने के, तो उसके आधार पे क्या कर दिया गया है, पहले तो नामंजूर कर दिया गया है। फिर आगे ये बोला है कि अगर ग्रहण कर लिया जाने का आदेश दे दिया है, मतलब आपको क्या करना है, इनने आपको क्या कर दिया, अब तो एक्सेप्ट का ऑर्डर है भैया, ग्रहण करने दिया जाने का आदेश दिया जाता है या अपील में कोई वाद निचले न्यायालय द्वारा दोबारा विनिश्चय के लिए उसी संहिता में वर्तमान संहिता के ऑर्डर 41 रूल 23 के आधारों पर किसी भी आधार पर प्रतिपेषित किया जाता है। मतलब अपील में अगर कोई बात है, दो चीजें हैं एक्सेप्ट करने की। पहला चीज तो आपको एक्सेप्ट करने का क्या मिला, ऑर्डर मिला। दूसरी चीज आपको क्या मिली, अपील में अगर कोई क्या चला है आपका, अपील गए, अपील में गए हो और अपील में जब जाने के बाद आपको क्या मिला है, रिमांड वापस मिल गई। दोबारा दोबारा आपको क्या, लोअर court को क्या मिल गया है, दोबारा आपको लोअर court को क्या मिला है, जांच करने का आपको प्रतिपेषित कर दिया, रिमांड करने का मौका मिल गया है, मतलब डील करने का मौका इनको मिल गया है। तो उस कंडीशन में क्या है, उस कंडीशन में रिमांड का इनको एक बार मौका मिल गया है, तो उस कंडीशन में ये क्या करेंगे, सीपीसी के ऑर्डर 41 रूल 23 के हिसाब से, रूल 41 और ऑर्डर और, और रूल 23 के आधार पर प्रतिप्रेषित किया जाता है। मतलब ये अपील का मामला है जो उच्च स्तर से निम्न स्तर में वापस दोबारा आ गया है। ऑर्डर 41 रूल 23 के हिसाब से रिमांड, रिमांड बोलते हैं इसको कि रिमांड पे लेता है, तो ये रिमांड पे ले लिया है। अब रिमांड पे लिया तो अपील न्यायालय अपीलार्थी को एक प्रमाण पत्र देगा। पहली चीज अपील न्यायालय में जो रिमांड पे लिया गया है, ठीक है, जो लोअर court के माध्यम से क्या हो गया, पहले तो रिजेक्ट हुआ, पहले लोअर court ने क्या किया, रिजेक्ट किया। दूसरी चीज किसको, प्लेंट और अपील को, क्योंकि बोला जाता है कि निचले स्तर में जाता है तो निचले स्तर पे सुनने की उसको अधिकारता तो थी नहीं, क्योंकि मेमोरेंडम ऑफ अपील का सीधा मामला है जिसपे क्रॉस ऑब्जेक्शन आता है, मतलब एक बार आपका हो गया है डील, उस पर ऑब्जेक्ट लिया गया है, इसलिए वो मेमोरेंडम अपील में गया। अब मेमोरेंडम अपील में गया तो ऑर्डर ऑफ एक्सेप्ट का मामला बना, मतलब इसको ऑर्डर करना, एक्सेप्ट करने का ऑर्डर मिला, ऑर्डर दिया जाता है, या तो फिर अपील में सीधे अपन गए, अपील में गए, अपील में किसके माध्यम से गए अपन, वो अपील के माध्यम से रिमांड की पावर अपीलेट court को कहाँ मिली? ऑर्डर 41 रूल 23 में मिल गई। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि वो जो अपीलेट court है, कौन सी court है? अपीलेट court है। अब ये अपीलेट court है, ये अपीलेट court क्या करेगी? आपको एक सर्टिफिकेट देगी। किसको देगी? सर्टिफिकेट। किसको देती है? अपीलकर्ता को एक क्या देगी? वो सर्टिफिकेट देगी। अपीलकर्ता को क्या देगी? वो एक सर्टिफिकेट देगी। अब जैसे ही वो सर्टिफिकेट देती है तो उसमें लिखा होता है कि अपील के ज्ञापन पर संदत्त पूरी रकम कलेक्टर के माध्यम से क्या ले लो आप, वापस ले लो। मतलब अपील में आप माध्यम से जो आपने रकम रकम पे करी थी वो क्या कर लो आप, कलेक्टर के माध्यम से वापस ले लो। किसके माध्यम से वापस लेना है? कलेक्टर के माध्यम से रकम की रिकवरी के बारे में बोलता है और वो सर्टिफिकेट दिखा के ही कलेक्टर आपको क्या देगा, रकम देगा या आपको फोन पे कर देगा इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से। क्लियर हुआ ये वाली चीज कि नहीं हुई? क्लियर हुई? अगर उसमें बोला है प्रोवाइजो में कि यदि अपील का प्रतिप्रेषण उस दशा में प्रतिप्रेषण की संपूर्ण विषय वस्तु के लिए नहीं है तो इस प्रकार अनुदत्त प्रमाण पत्र अपीलार्थी को विषय वस्तु का भाग या भाग के बारे में प्रतिप्रेषित किया जाएगा और उससे अधिक है तो वापस पाने का अधिकारी नहीं होगा। सेम वही वाली टेन का टू दिखाए, यही बोला है कि भैया अगर ये मेमोरेंडम ऑफ अपील में आपका जो जब हम रिमांड कर रहे थे और रिमांड पे हमने क्या पाई, fees अधिक हो रही थी, तो आपकी जो अधिक fees है तो फिर वो आपको वापस नहीं की जाएगी, आपको तो फिर सीधा हम क्या करेंगे, एडिशन और मांग लेंगे आपसे। ठीक है, समझ में आ रही बात को? ये वाली लिखना है, मतलब अपीलेट court, प्लेट court यदि बाद में अवेट कर दिया है तो मेमोरेंडम अपील में court fees क्या कर देगा वो, मतलब एक बार रिजेक्ट हो गई। देखो इसको समझो, इसका ऑब्जेक्ट क्या है। इसका ऑब्जेक्ट ये है कि ये लोअर court में जो आपने fees करी, fees पे कर दी ना वहां पे, वो वहां पे जो fees पे करी उनने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, उनको अधिकारता थी नहीं। आप गए कहाँ, अपीलेट court में, आपने फिर से एक अपीलेट court में क्या करी, आपने fees पे करी, तो वो ये बोल रहे हैं कि हम अपीलेट court में fees नहीं लेंगे, जो आपने fees भरी है ना वो हम क्या कर देंगे, आपको वापस कर देंगे। लेकिन अपीलेट court में अगर जो fees जमा करी है वो अधिक है, वो मतलब वो कम है, और जो आपने वहां करी थी वो अधिक थी, तो फिर आपको क्या कर दिया जाएगा, आपको रिफंड कर दिया जाएगा। और अगर कम वैल्यूएशन होता है तो आपसे एडिशन मांग लिया जाएगा। मतलब अपीलेट court में अगर कम है तो वो आपसे और मांगेंगे कि भैया वहां के हिसाब से दो। ठीक है, समझ में आ रही बात को कि नहीं हो रही? आया समझ के नहीं, है ना? मतलब सीधी बात, रिफंड, रिफंड करना है, आपकी अपील की fees को रिफंड करना है। लेकिन अगर अपील की fees अधिक हो गई तो रिफंड करोगे, लेकिन अपील की fees अगर कम है तो रिफंड नहीं करोगे, ये वाली बात है। ठीक है, ठीक है, आ जाइए फोर्टीन। फोर्टीन क्या बात कर रहा है ये, इसमें क्विज कौन सा था, केस हमने लिखा था इसमें सुरेंद्र सिंह वर्सेस हरियाणा राज्य 2018 का रिसेंटली का केस है, याद रखिएगा। ठीक है, 14 वाला मामला देखते हैं। ठीक है, सुरेंद्र सिंह वर्सेस हरियाणा राज्य का मामला है। ठीक है, याद रखना है, सुरेंद्र सिंह वर्सेस हरियाणा राज्य तेरह में अपन को पढ़ना है। 14 क्या बोल रहा है, 14 ये बोल रहा है रिफंड करना है of fee application review of judgement, निर्णय के पुनर्वलोकन के लिए आवेदन की fees की वापसी। अब भैया पहली वापसी थी आपकी अपील की fees की, अब आपकी दूसरी वापसी है किसकी, एप्लीकेशन में जो आपने fees पे करी है उसकी वापसी के बारे में बात कर रहा है। अब एप्लीकेशन की fees की, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि तीन चीज़ों के लिए चलती है पूरी fees का वो मैटर, एक तो सूट के लिए, अपील के लिए और एप्लीकेशन के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जहां न्याय, जहां निर्णय पुनर्वलोकन के लिए आवेदन की डिग्री, मतलब ये जो है आपका जो जजमेंट रिव्यू के लिए है, किसके लिए है, जजमेंट के रिव्यू के लिए आपने क्या लगाई है, एप्लीकेशन लगाई है। जजमेंट के रिव्यू के लिए आपने क्या लगाई है, एप्लीकेशन लगाई है। तब बात कैसे होगी, ये बोल रहा है कि where the application of review of judgement, है ना, तो कितने दिन के भीतर भीतर एप्लीकेशन लगाना है ये आपसे प्री में पूछेगा। कितने दिन के भीतर लगाना है आपको, थर्टी दिन के भीतर भीतर आपको लगाना है एप्लीकेशन, किसके लिए, जजमेंट के रिव्यू के लिए, पहली कंडीशन। दूसरी चीज आपको जो इसमें ध्यान रखने वाली है, ठीक है, यही वाली है, उसमें यही बोला है कि आपको किसके माध्यम से मिलेगी, फिर ये रिफंड किसके माध्यम से होगी, कलेक्टर के माध्यम से। ये वाली चीज़ तो आपको याद रखनी है, फोन पे के माध्यम से भी हो जाएगी, कलेक्टर फोन पे भी कर देगा। वही सर्टिफिकेट वाला मैटर आपका जो करते हो आपका पूरा चलेगा। पंद्रह पे आ जाइए, पंद्रह क्या बोल रहा है, refund where the court reverse to modified in former decision of the ground, न्यायालय अपना पूर्व निश्चय भूल के आधार पर उलट देता है या उपांतरित कर देता है तो वहां fees की वापसी, मतलब इसका सीधा सीधा मैंने ये बोल रहा है मिस्टेक, अगर भैया मिस्टेक हो गई तो इसके आधार पे हम क्या करेंगे, आपका मॉडिफाई करेंगे। क्या करेंगे, मॉडिफाई मतलब सुधार उधार करेंगे और उलट देंगे। उधर उलट देने को क्या बोला है इनने, रिवर्स कर देंगे, रिवर्स। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसमें बोला गया है कि जजमेंट के रिवर्स, जजमेंट को अगर क्या कर दिया है इनने, रिवर्स कर दिया है, तो fees पे उसी court में नॉर्मल एप्लीकेशन fees दोनों का डिफरेंस देखेंगे। यदि रिवर्स और मॉडिफाई में अगर एविडेंस होता है तो रिफंड नहीं किया जाएगा। मतलब सीधी बात, अगर इन दोनों के आधार पे, मतलब अगर जजमेंट रिव्यू जैसे ही हुआ, क्या हुआ आपका जजमेंट रिव्यू, देखिए आगे लिखा है, निर्णय के पुनर्वलोकन के लिए आवेदन ग्रहण कर लिया गया, और क्या किया, और जहां पुनः सुनवाई का पर न्यायालय का अपना विनिश्चय विधि और तथ्य की भूल के आधार पर लौट देता है। मतलब आपका जो एप्लीकेशन 14 में जो आपने एप्लीकेशन लगाई है, 14 की एप्लीकेशन के आधार पर जजमेंट का रिव्यू किया और जजमेंट के रिव्यू के आधार पर उनने पाया कि हमने तो क्या कर दी थी भैया, गलती कर दी थी। अब हमने जैसे ही वो गलती करी और गलती तथ्य की भूल के कारण, विधि की भूल के कारण उलटने योग्य हो गई, उपांतरित करने योग्य हो गई, मतलब मॉडिफाई करने योग्य हो गई, रिवर्स करने योग्य हो गई, तो न्यायालय क्या करेगा, ऐसा प्रमाण पत्र पाने का वो व्यक्ति हकदार होगा जिसने क्या किया है, एप्लीकेशन लगाई है, तो उसको भी एक सर्टिफिकेट क्या कर देगा, इशू कर देगा। और आवेदन में संदत्त fees की उतनी मात्रा कलेक्टर के माध्यम से वापस दिलाएगा जितनी की उस fees से अधिक है। मतलब उस fees से अगर जितनी अधिक होगी उसको आप क्या कर दोगे, रिफंड कर दोगे। ठीक है, जो अन्य आवेदन पर द्वितीय अनुसूची में आपका लिखा है, द्वितीय मतलब फिक्स्ड वैल्यू के बारे में आपको पता करना पड़ेगा, शेड्यूल भी पढ़ेंगे। किंतु पूर्ववर्ती भाग का कोई भी बात आवेदक को ऐसे प्रमाण पत्र का हकदार नहीं बनाएगी यदि उलटना उपांतरित पूर्णतः भागता नए साक्ष्य के कारण होता या प्रारंभिक सुनवाई के कारण होगा। मतलब सीधी सीधी बात आपको दो चीजें यहाँ पे याद रखनी है। यह बोल रहा है कि जो मॉडिफाई और रिवर्स किसमें हुआ था, आपका जजमेंट रिव्यू किया था। क्या किया था, जजमेंट रिव्यू किया था। तो हमें दो मिस्टेक मिली, एक तो तथ्य के आधार पर मिस्टेक मिली, एक तो लॉ लॉफुली मिस्टेक मिल गई और एक तो हमारी फैक्ट की मिस्टेक मिली। और इन दोनों के आधार पर हमने क्या किया है, इन दोनों के आधार पर हमने क्या किया है, रिवर्स और क्या किया है, मॉडिफाई किया है, रिवर्स और मॉडिफाई किया है। तो रिवर्स और मॉडिफाई करा है तो हम आपको एक क्या देंगे, पहली चीज़ तो आप सर्टिफिकेट पाने के हकदार हो जाओगे, और जैसे ही आपको सर्टिफिकेट मिलेगा वो सर्टिफिकेट आप किसके पास लेके जाओगे, कलेक्टर के पास। और एप्लीकेशन fees से अधिक जो आपकी है, ठीक है, जो भी fees अधिक होगी वो आपको क्या कर दी जाएगी, रिफंड कर दी जाएगी। यह इसी के बारे में बात कर रहा है कि नहीं बात कर रहा है कि वहाँ fees की वापसी, ठीक है, क्लियर कि नहीं, वापस करने के लिए प्राधिकृत करेगा और उतनी fees से अधिक fees जो न्यायालय द्वारा किसी अन्य आवेदन पर आपने करी है। मतलब यहाँ पे अदर आवेदन, अन्य आवेदन लगाया कि सर मेरा नाम तो राकेश की जगह आपने क्या कर दिया है, मुकेश कर दिया है। पंद्रह में आवेदन लगाया, राकेश की जगह मुकेश कर दिया, ये वाली आपकी फैक्ट की गलती हो गई थी या लॉ की कोई गलती हो गई। और अदर एप्लीकेशन की fees वापस करने की बात, यहाँ पे एप्लीकेशन थी और यहाँ पे आपकी अदर एप्लीकेशन की fees वापस कर रहा है, अदर एप्लीकेशन fees वापस कर रहा है। ठीक है, ये वाली चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। लेकिन इसमें ये बोला है, एक एक्सेप्शन ये बना है, एक्सेप्शन कि अगर हमने जजमेंट रिव्यू किया और अगर हमें जजमेंट रिव्यू में क्या मिला, कुछ एविडेंस मिला, तो उस मामले में आपको क्या नहीं की जाएगी, fees वापस नहीं की जाएगी और वो प्रथम सुनवाई के लिए हो जाएगी। फिर एविडेंस अगर मिल जाता है तो fees वापस नहीं की जाएगी और वो प्रथम सुनवाई के लिए हो जाएगी। सेक्शन 16 पे आ जाइए। सेक्शन 16 क्या बात कर रहा है, सेक्शन 16 आपकी सीधी, इसमें कोई केस लिखवाया था क्या, इसमें कोई केस था क्या, नहीं। सेक्शन 16 बात करता है रिफंड ऑफ fees के बारे में, वो तो सीधा सीधा fees के बारे में बोलता है। यदि कोई court में अगर कोई मामला है और मामला गया और आपने fees पे कर दी है, ठीक है, और वो fees आपने पे कर दी है और आप वो court fees के आपने court में fees पे कर दी, लेकिन मामला किसके द्वारा निपटाया जा रहा है, आर्बिट्रेशन के मामले के द्वारा निपटाया जा रहा है, आर्बिट्रेशन द्वारा, तो आपको court की fees क्या कर दी जाएगी, वापस कर दी जाएगी। मतलब court fees के रिफंड के बारे में बात कर रहा है जब मामला किसके द्वारा निपटा रहा है, आर्बिट्रेशन के द्वारा। किसके द्वारा निपटाया जा रहा है, आर्बिट्रेशन के द्वारा वो मामला निपटाया जा रहा है। क्लियर हुआ? ठीक है। और जो सीपीसी का सेक्शन 89 इस पे कवर करेगा आपका मीडिएटर वाला, ठीक है, ये वाली चीज आपको ध्यान देनी पड़ेगी। क्लियर? आगे बाहुल्यपूर्ण वाद के बारे में आपका सेक्शन 17 बात करता है कि भैया बहुत सारे वाद हैं आपके मोड जो है आपके मल्टीफेरियस सूट के बारे में जो क्या करता है आपका वाद करता है आपका 17। 17 में ये बोला है कि अगर कोई सूट है वो दो या दो से अधिक पृथक या सुभिन्न विभिन्न वाद हेतु को लेकर संयोजित किया जाता है। मतलब सीधी सीधी बात, सूट कितने हैं, एक से अधिक हैं, लेकिन उनको क्या किया गया, कॉम्बो किया गया है, उनका मतलब संयोजित किया गया है, संयुक्त रूप से आपके पास आ रहे हैं। तो सीधा सीधा बोलता है अगर संयुक्त रूप से आ रहे हैं तो court fees कैसी रहेगी, एक ही रहेगी। जैसे कि court fees के माध्यम से court fees अगर मैं देखूं कि ये वाला है 10 लाख का, ये वाला 5 लाख का, ये वाला आपका है 10,000 का, 5,000 का, 3,000 का, है ना। तो मतलब टोटल कितनी court fees लगने वाली है आपकी, 5 और 3 17 ही लगेगी, 18 लगेगी। कितनी लगेगी, 18 के लगेगी, ठीक है। ये वाली बात आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे आ जाइए। और कोई भी बात क्या प्रथम विचारण की शक्ति पर प्रभाव डालने वाली नहीं समझी जाएगी। फर्स्ट इंस्टेंस में जो मामला है उस पर सब बात प्रभाव डालने वाली नहीं समझी जाएगी, है ना। सीपीसी के कोई ऑर्डर पे, कोई सेक्शन पे प्रभाव डालने वाली नहीं समझी जाएगी प्रथम विचारण पे, ठीक है, जब मामला आता है आपका, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है। court fees इतना ही बोल रहा है वो, और कुछ नहीं बोल रहा। सेक्शन 17 आ जाइए सेक्शन 18। सेक्शन 18 क्या बात करता है, रिटन एग्जामिनेशन ऑफ कंप्लेंट्स के बारे में बात करता है। रिटन एग्जामिनेशन ऑफ कंप्लेंट के बारे में बात करता है सेक्शन 18। रिटन एग्जामिनेशन ऑफ कंप्लेंट्स के बारे में क्या करता है वो भैया आपका बात करता है। क्या बात करता है आइए देखिए। When the first and only examination of a person of the complaint of offence wrongful confinement and wrongful restraint, दो चीज बोल रहा है, या तो आपने रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट किया है या तो आपने रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट किया है। तो एनी ऑफेंस अदर, मतलब सीधी सीधी बात आपको यहां देखने मिलने वाला है दो कौड़ी का, मतलब दो रुपए, ठीक है। आपको क्या मिलने वाला है, दो रुपए। मतलब परिवादियों की लिखित परीक्षा अगर आपको करवानी है वो तो अगर उसने कोई ऑफेंस किया है, चाहे रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट किया है, चाहे रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट किया है, ठीक है, कोई भी ऐसा अपराध किया है जिसमें अधिकारी बिना वारंट के उसको गिरफ्तार कर सकते हैं, तब ऐसा अपराध का परिवार जिसने कोई ऐसी अर्जी पेश ही नहीं करी है और इस अधिनियम के अधीन fees का उद्ग्रहण किया जाना है, तो एकमात्र दंड प्रक्रिया संहिता में उसके अधीन लेखबद्ध की जाएगी। तब परिवादी से fees का संदाय करेगा और कितना करेगा वो देखिए दो रुपये लिखा है, कितना करेगा भैया, दो रुपये याद रखना यहाँ पे। रिटर्न में एग्जामिनेशन कंप्लेंट कितनी रुपए, दो रुपये, ठीक है। और कौन कौन से, मतलब कोई एनी ऑफेंस लिखा है, और मेन चीज आपको रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट भी लिखा है और रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट भी लिखा है, और विदाउट वारंट जिसमें arrest करने की पावर हो जाती है वो वाली बात लिखी है इसमें, तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आ जाए आगे, ठीक है। नाइनटीन पढ़ा था क्या, सेक्शन नाइनटीन, ठीक है। सेक्शन नाइनटीन, सेक्शन नाइनटीन में एग्जाम्पशन के बारे में बात करते हैं। चलो एक बार लिस्ट बना देते हैं उसकी फिर से। सेक्शन नाइनटीन, सेक्शन नाइनटीन में आपका एग्जाम के बारे में बात करता है कि भैया कहाँ कहाँ एग्जाम्पशन दिया गया है, ठीक है, छूट कहाँ कहाँ दी गई है। तो आइए छूट के बारे में बात करते हैं। देखो पहली बात ये बोल रहा है कि भैया आपको fees नहीं देनी पड़ेगी, किन किन मामलों में नहीं देनी पड़ेगी। पहला चीज आपका जो बोल रहा है, पहला तो ये बोल रहा है power of attorney institution of defined when the execution arm force the union in a civil employ. अगर आप आर्म फोर्स के सिविल एम्प्लॉय हो, मतलब आप कहाँ हो, आर्मी वाले हो, सशस्त्र बलों में से किसी भी सदस्यों के सिविल नियोजन के लिए अगर कोई बात संसद करता है, ठीक है, या कोई उसको प्रतिरक्षा करने के लिए किसी को पावर ऑफ अटॉर्नी देनी पड़ती है, तो मतलब पावर ऑफ अटॉर्नी अगर किसी को मिली है तो वो मतलब सीधी सीधी बात आप तो सीधा लिख लो, आर्म्ड फोर्स के क्या हो आप, एम्प्लॉय हो, मेंबर हो, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज आप लिख लो इसमें कि प्रथम वाद की सुनवाई पे, मतलब writing student of the first hearing, प्रथम वाद की सुनवाई पे, फर्स्ट हेयरिंग पे। तीसरा आप लिख लीजिए, तीसरे में आपका है फोर्ट सेंट जॉर्ज प्रेसिडेंट गांव मुंसिफों द्वारा विचारित किसी बात पे, तो ये तो आपको याद ही रखना पड़ेगा, मुंसिफ and presidency of Fort State George, Fort State George, ठीक है, मुंसिफों और विलेजेस, अगर ये कोई सूट करते हैं तो उनको सूट से क्या है, fees माफी है।
fees नहीं देनी पड़ेगी, ठीक है। चौथा वाला आपका क्या है, ये बोल रहा है प्रेसिडेंसी की जिला पंचायतों और सक्षम वादों के वाद पत्र पे आदेशिकाओं के बारे में जो आपको fees है, मतलब प्रेसिडेंसी की जिला पंचायत के समक्ष अगर कोई वाद आता है, मतलब प्रेसिडेंसी नगर में जो है आपका प्रेसिडेंसी, प्रेसिडेंसी आपका जिला पंचायत, ठीक है, जिला पंचायत, उस मामले में आपको अगर सूट लगाते हो तो आपको नहीं देनी पड़ेगी fees, ठीक है। पांचवा वाला आपका है 1816 का रेगुलेटिंग एक्ट, 1816 का आपका Madras regulating act, Madras regulating, regulating, ठीक है, ये वाली चीज भी आपको याद रखनी है। छठवां वाले पे आ जाइए, छह में बोला है कि आपसे छह में मतलब एक रिपील्ड है, मतलब ये सातवां है, ठीक है, चौथा तीसरा वाला आपका रिपील्ड है, चौथा वाला, ठीक है। जहां रकम या संबंधी प्रोबेट या प्रशासन प्रमाण पत्र अनुदत्त किया गया एक हजार रुपये से अनेक है तो वहां बेल प्रोबेट प्रशासन प्रतिभूतियों के सिवाय बॉम्बे रेगुलेटिंग एक्ट के अधीन प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। मतलब उनने ये बोला है कि जहां प्रोबेट प्रशासन या कोई भी सर्टिफिकेट के अनुदत्त fees एक हजार रुपये से अगर अधिक है तो वहां पे आपको fees पे नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। ये वाली चीज़ मतलब एक हज़ार रुपये से अधिक अगर कोई प्रोबेट वगैरह है, प्रोबेट पे है, कोई आपका प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट पे है, अगर उससे अधिक अगर कोई fees लग रही है तो आपको fees नहीं देनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बारे में बात कर रहा है, अनधिक है, एक हज़ार रुपये है, और बिल का प्रोबेट प्रशासन पर प्रतिभूतियों के सिवाय, इनके सिवाय, इनके सिवाय आपको fees पे नहीं करनी पड़ेगी। और एक और बोल रहा है कि आपको 1872 के बॉम्बे रेगुलेशन एक्ट 18 के अधीन अगर कोई प्रमाण पत्र दिया है तो भी उसकी fees पे नहीं करनी पड़ेगी, ये वाली चीज़। कलेक्टर या भू राजस्व का व्यवस्थापन, मतलब आपका एप्लीकेशन और petition to collector a settlement of land revenue, मतलब एप्लीकेशन लगा रही है आप, किसकी एप्लीकेशन लगा रहे हो, settlement of, settlement of land revenue के लिए अगर आप एप्लीकेशन लगाते हो तो उसकी भी आपको fees नहीं देनी पड़ेगी, चाहे आप कलेक्टर के यहाँ चाहे पिटीशन लगाओ, चाहे पिटीशन और एप्लीकेशन दोनों की बात है, पिटीशन और एप्लीकेशन, ठीक है। नौवा बात, नौवा क्या बोल रहा है, सिंचाई के लिए, अब नौवा बोल रहा है सिंचाई के सरकारी प्रयोजन के लिए, मतलब application to relating to supply water, है ना। एप्लीकेशन किसका लग रहा है, application relating to supply water, relating to supply, supply water, ठीक है, ये वाली चीज। उसके बाद आपका जो टेन वाला बोल रहा है, टेन क्या बोल रहा है आपका, ये बोल रहा है खेती के विस्तार करने, कल्टीवेशन और रिलिंक्विश लैंड, मतलब application leave to extend, application leave to extend के बारे में बात कर रहा है, एप्लीकेशन Application leave to extend, ठीक है। उसके बाद ग्यारह, ग्यारह क्या बात करता है आपका, ग्यारह ये बोल रहा है आपका कि service of notice, relinquishment of land और एनहेंस ऑफ रेंट के बारे में, मतलब भूमि के त्याग के लिए और भूमि की सूचना के लिए कोई अगर आवेदन लगाया है, application to service notice, application to service notice land relinquishment मतलब त्याग है ना, रिलिंक्विशनेस मतलब त्याग के बारे में बोल रहा है, ठीक है, कि आपने त्याग के बारे में अगर कोई एप्लीकेशन लगाई है, ठीक है, या एनहेंस ऑफ रेंट के बारे में, अपने किराए की वृद्धि के बारे में अगर कोई एप्लीकेशन लगाई है उसको छूट मिलेगी, ठीक है। Written authority and the agent of the distraint, मतलब अभिकर्ता को करस्थम की लिखित प्राधिकार के लिए रिटन अथॉरिटी, रिटन अथॉरिटी तो एजेंट डिस्ट्रेन, ठीक है। थर्टीन पे आ जाइए, थर्टीन क्या बोल रहा है आपका, ठीक है, ठीक है, थर्टीन है कि फोर्टीन है, ये आपका थर्टीन ही है, है ना, थर्टीन हो गया। फोर्टीन देखिए, साक्ष्य देने या दस्तावेज देखने के लिए first application to summon and witness, मतलब आप क्या कर रहे हो, एप्लीकेशन लगा रहे हो, एप्लीकेशन किसको लगा रहे हो आप, डॉक्यूमेंट प्रोडक्शन के लिए, डॉक्यूमेंट प्रोडक्शन के लिए आपने क्या लगाई है, एप्लीकेशन लगाई है कि भैया उसको क्या कीजिए, समन कीजिए, या तो आप क्या कीजिए, वारंट जारी कर लीजिए, तो इसकी भी आपको fees नहीं देनी पड़ेगी, नाइन्टी वन crpc, ठीक है। फोर्टीन पे आ जाइए, फोर्टीन में आपका सीधा सीधा बोल रहा है दांडिक मामलों में जमानत के अभियोजन के लिए या साक्ष्य देने से मुचलकों के लिए या सुई उपचारी के लिए, अन्य बातों के लिए क्या आपको fees से छूट मिलेगी, मतलब bail bonds of the criminal case, bail bonds of criminal cases, ठीक है। फिफ्टीन पे बारे में बात करते हैं। फिफ्टीन क्या बोल रहा है आपका, जो ये बोल रहा है कि किसी भी अपराध के बारे में, मतलब petition application charge of information respecting to present and made laid and before the police officer, before the head of villages and villages police, मतलब जो भी आपका अर्जी है, आवेदन है या कोई इत्तला है, चाहे वह किसको दी है आपने, ग्राम, ग्राम के पुलिस अधिकारी को या सक्षम पेश किए जाने वाले को रखी है आपने, तो उसकी fees नहीं पे करनी पड़ेगी, ठीक है, अपराध के बारे में, क्लियर। उसके बाद पिटीशन बाय प्रिजनर, ये ध्यान रख लेना, ये किसमें दिया है आपके अठारह में, इसमें आपके अठारह में कि पिटीशन किसके द्वारा लगी जा रही है, प्रिजनर के द्वारा, पिटीशन बाय प्रिजनर, है ना, ये वाली चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। उसके बाद छोटे मोटे आपके एक्ट हैं, एक्ट जैसे कि लोक सेवक एक्ट दिया है भारतीय दंड संहिता में, किसी भी रेल कंपनी के अधिकारी लोक सेवक का अगर कोई परिवाद करता है, सरकारी वनों को काटने की अनुज्ञा देता है वो, आवेदक को शुद्ध धन के संदाय करने के लिए आवेदन है वो, ठीक है। 1856 अधिनियम अट्ठाईस संख्या चौकीदार के चौकीदार निर्धारण के विरुद्ध या नगर पालिका के कर के विरुद्ध अपील की कोई अर्जी है तो उसकी भी fees आपको पे नहीं करनी है। अठारह सौ उनसठ का बंगाल अधिनियम है, उसकी भी आपको क्या नहीं करनी है, fees अर्जी अगर लगाई है। Indian marriage Christian marriage act की जो अर्जियां हैं 48 और 45 सेक्शन के तहत है ना, तो क्रिश्चियन एक्ट के जो आपका क्रिश्चियन एक्ट है ना, उसकी भी आपको क्या नहीं करनी है, क्रिश्चियन एक्ट के तहत जो 48 में या 45 में आप क्या लगाते हो, एप्लीकेशन लगाते हो, अर्जी लगाते हो, पिटीशन लगाते हो, आपको fees पे नहीं करनी है, ठीक है, एग्जाम है। आ जाइए सेक्शन 20, कल यहाँ खत्म किया था, आज यहाँ से अपन को स्टार्ट करना है, ठीक है। ये क्लियर हुआ, लिस्ट बना ली ना ये वाली, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, है ना। वन शॉर्टेड में आपको क्या पूरा याद रहेगा और ये प्री का एक आध क्वेश्चन यहाँ से निकल जाएगा आपका, ठीक है। आ जाइए, क्या बोलता है आपका चैप्टर 4। चैप्टर 4 बहुत छोटा है, है कि नहीं है? है, तो इसको ऐसे ही कर लो फटाफट। कहाँ से कहाँ तक दिया था, 20, 21, आपका 22, 23 और 24 आपका रिपील्ड है शायद से, 24 रिपील्ड है क्या, मतलब हमें सिर्फ 4 सेक्शन अकेले यहाँ पे पढ़ने हैं, ठीक है। आपके 21, 20, बा-, मतलब आपका 22, 23 और 24। 20 देखिए, 20 ये बोल रहा है कि payment of court fees in respect to probate and letter to administrator. Probate क्या होता है, किसी भी विद-, जो, जो बिल होती है ना, बिल का रजिस्टर्ड फॉर्म को क्या बोलते हैं, आपको प्रोबेट बोला जाता है, ठीक है। ये वाली चीज आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए क्या बोल रहा है, आदेशिकाओं के खर्चे के बारे में नियम। आदेशिका के खर्चे के बारे में नियम कौन बनाता है, कल देखा था, कौन बनाता है, रूल। अगर कोई भी आप इशू करते हो तो आपका रूल कौन बना रहा है, हाई court बना रहा है। रूल कौन बनाता है, हाई court. पहला प्री का ये क्वेश्चन यहीं से निकलेगा। पहली चीज तो वो fees कैसे डिसाइड करेगा, तो पहली चीज तो सर्विंग fees. पहला क्या है आपकी सर्विंग fees है, चाहे वह सिविल न्यायालय की हो चाहे वह राजस्व न्यायालय की हो। अगर कोई आदेशिका की तामीली करा रहा है, अगर उसका एग्जीक्यूशन भी करा रहा है, तो देखो पहली fees तो ये लिखना है आपको सर्विंग fees, पहली fees सर्विंग fees, चाहे वह सिविल court द्वारा हो चाहे वह किसके द्वारा, रेवेन्यू court के द्वारा हो, ठीक है। इनके द्वारा सर्विस fees को कौन डिसाइड करेगा, रूल कौन बनाएगा उसके संबंध में, हाई court बनाएगा, पहली चीज। दूसरा जो उसमें पॉइंट बना है, दूसरा बोल रहा है fees chargeable the serving execution of the process cease criminal court establishment limited of the offence of which the officer of the arrest without warrant, है ना।
लिखा है कि नहीं? मतलब एग्जीक्यूशन की fees क्या बता रहा है वो, तो एग्जीक्यूशन की fees के बारे में बात कर रहा है। किसके बारे में बात कर रहा है? सिर्फ एग्जीक्यूटिंग fees के बारे में बात कर रहा है, और वो भी किसकी? क्रिमिनल court, क्रिमिनल court यही लिखा है, सिविल court तो नहीं है कहीं, ठीक है। और पुलिस अधिकारी बिना वारंट के उसको क्या कर सकता है? वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकते हैं। ऐसे अपराध के मामलों से भिन्न होना चाहिए, बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकते हैं, ऐसे अपराध के मामलों से क्या होना चाहिए? भिन्न। देखिए उसको पढ़िए, ऐसी सीमा के अंदर दंड न्यायालय स्थापित है उन अपराध मामलों में जो उन अपराध से भिन्न है जो इनके अधीन, मतलब जो अपराध, जो ऑफेंस है आप क्रिमिनल court में जो ऑफेंस है वो ऑफेंस किससे भिन्न होना चाहिए? आपके विदाउट वारंट arrest से भिन्न होना चाहिए, विदाउट वारंट arrest से भिन्न, मतलब ये ऑफेंस कैसा होना चाहिए? नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होना चाहिए। ये डिफाइन कहाँ है आपके? टू एल में डिफाइन है, ठीक है। ये वाला मतलब टू एल में बताया है, और 155 में इसका पूरा रिपोर्ट लिखी जाती है, एनसीआर नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट तैयार की जाती है, ठीक है। एग्जीक्यूटिंग fees कैसा डिसाइड करेगा वो भी आपका हाई court रूल बनाएगा, तो उसमें एग्जीक्यूटिंग fees के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तीसरा जो है आदेशिका की fees, आदेशिका की fees तीसरे वाले में चपरासी या अन्य संबंधित परिश्रमिक के विषय में, मतलब जो आपका रेम्यूनरेशन है, चाहे वह fees का है चाहे ऑल अदर पर्सन एम्प्लॉय, तो लीव ऑफ court, मतलब जो आपके चपरासी हैं या अन्य सब व्यक्ति परिश्रमिक जो न्यायालय की इजाजत से आदेशिका की तामीली या निष्पादन करते हैं, मतलब आपको फोर्स, आपकी fees का क्या करना है, fees रिम्यूनरेशन जो आपका है वो किसका है आपका fees रेम्यूनरेशन, आप तो एक तो प्यून का है पहली चीज, प्यून का है, और दूसरी चीज आपका किसका है, ऑल पर्सन जो क्या करते हैं प्यून और ऑल पर्सन ये क्या करते हैं आपका एग्जीक्यूशन कराते हैं, और या तो क्या करते हैं आपकी सर्विस कराते हैं, ठीक है, चाहे समन हो चाहे वारंट हो उसका कराते हैं आदेशिकाओं का, तो फिर उसको क्या करना पड़ेगा आपको fees, आपको जो रूल बनाएगा fees इस हिसाब से आपको करवानी पड़ेगी, ठीक है। समझ में आ रहा है? मतलब आदेशिका का खर्चा के बारे में नियम कौन बना रहा है ये, मतलब यहाँ पे ए वाले पॉइंट में सर्विस fees है वो भी सिविल और रेवेन्यू court की, ठीक है। यहाँ पे एग्जीक्यूटिंग fees है कि एग्जीक्यूशन कराना है किसी भी वारंट का, ठीक है। यहाँ पे रेम्यूनरेशन है, मतलब इनकी fees के बारे में बात, इनका परिश्रमिक जो मेहनत है उनको fees दिलानी पड़ेगी, ठीक है, अगर ये एग्जीक्यूट कराते हैं और ये समन वारंट जारी एग्जीक्यूट कराते हैं, ठीक है, सर्विस कराते हैं या एग्जीक्यूट कराते हैं। बीस क्लियर, ठीक है, आगे बढ़ जाइए। बीच में उच्च न्यायालय इस प्रकार नियम बना के समय समय पर इसमें क्या कर सकती है, परिवर्तन परिवर्तित कर सकती है, मतलब इनकी fees को चेंज कर सकती है, हाई court की पावर बताई गई है, ठीक है, क्लियर हुआ। अब ये बोल रहा है confirmation of publication of rule, मतलब सब नियम परिवर्तन परिवर्तन राज्य सरकार द्वारा पुष्ट किए जाने के पश्चात शासकीय राजपत्र द्वारा प्रकाशित या विधि का बल प्राप्त होगा। मतलब इस पर रिस्ट्रेंट लगा दी, ये क्या लगा दिया, इस पर रिस्ट्रिक्शन लगा दिया। क्या रिस्ट्रिक्शन लग गया भैया कि हम आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपको कंफर्म करना पड़ेगा और आपको सेटिस्फिकेशन देना पड़ेगा, कब करने के लिए, यदि आप क्या करते हो इस नियम में कोई अल्टरेशन करते हो, इस नियम में कोई चेंज करते हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कंफर्मेशन लेनी पड़ेगी, ठीक है, किसकी, स्टेट गवर्नमेंट की। ठीक है, ये वाली बात आपको ध्यान देनी है। ठीक है, आगे जब ऐसे प्रकार के नियम बनाते हैं और प्रकाशित नहीं की गए, पहली चीज ये वाला जो आपको क्या करना है, पब्लिश करना है। ये वाला क्या किसके बारे में है, पब्लिश, मतलब आपको पब्लिश करना है और आपको नियम की पुष्टि करवानी है। तो पहली चीज स्टेट गवर्नमेंट द्वारा ही होगा, गजटेड नोटिफिकेशन के माध्यम से ही होने चाहिए। ठीक है, अब आप पब्लिश नहीं किए जाएँ तो क्या होगा, तब आदेश का तामील जो सर्विस करते हो, जो एग्जीक्यूशन करते हो, उस समय उद्ग्रहणीय fees उगाही मतलब की जाती रहेंगी जो अधिनियम में fees समझी गई, मतलब जो आपके शेड्यूल में दी है ना उसके हिसाब से फिर fees आपसे क्या करी गई, लेवी ऑफ fees, मतलब fees का उद्ग्रहण किया जाएगा। मतलब अगर पब्लिश नहीं है तो शेड्यूल पे चले जाना, तो फिर किससे हिसाब से चलेगा, शेड्यूल के हिसाब से जो आपके एक्ट में दिया है। क्लियर? ट्वेंटी आ जाइए। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन बोल रहा है टाइम टेबल, टेबल के हिसाब के table of process fees, table of process fees के बारे में क्या करता है, आपसे बात करता है कि टेबल ऑफ प्रोसेस fees के हिसाब से बात कर रहा है। ये बोल रहा है कि आपका जो वर्नेकुलर लैंग्वेज है और दूसरी वर्नेकुलर लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों में ए टेबल इन टेबल फॉर्म कैसा होगा आपका, टेबल फॉर्म दो में होगा, एक तो आपका इंग्लिश फॉर्म में होगा, दूसरा आपका क्या बोला है वो वर्नेकुलर लैंग्वेज है। ठीक है, दोनों फॉर्म आपको क्या करने पड़ेंगे, दोनों फॉर्म टेबल में है, मतलब तामील या निष्पादन का जो fees में दर्शित करने वाली एक सारणी होगी वो अंग्रेजी भाषा में होगी या एक देशीय भाषा के हर न्यायालय में जो चाहे अभिदर्शित की जाएगी वैसी होगी, मतलब जिसको देख सके लोग पढ़ सके उस लैंग्वेज में भी वो होगी आपकी fees की सारणी, वो भी एग्जीक्यूशन की और सर्विस की। ट्वेंटी वन क्लियर, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, twenty two number of peon in district and subordinate court के बारे में बात कर रहा है कि भैया आपका नंबर ऑफ प्यून जो आपका डिस्ट्रिक्ट में है, जो आपके सबऑर्डिनेट court में है, ठीक है, इसके बारे में बात कर रहा है प्यून के बारे में। ठीक है, मतलब आपका नंबर ऑफ प्यून है, नंबर ऑफ प्यून डिस्ट्रिक्ट या सबऑर्डिनेट court में, डिस्ट्रिक्ट या सबऑर्डिनेट court में है। तो पढ़िए इसको क्या लिखा है, इसमें लिखा है कि high court approve by state government. पहली चीज हाई court को अप्रूवमेंट लगेगी किसकी, स्टेट गवर्नमेंट की। हाई court को अप्रूवमेंट लगेगी किसकी लगेगी, स्टेट गवर्नमेंट से पहले क्या लेगा भैया हाई court, अप्रूवमेंट लेगा, अप्रूवल लेगा। क्या लेगा वो, अप्रूवल लेगा। हाई court स्टेट गवर्नमेंट से क्या लेता है? अप्रूवल लेता है। और अप्रूवल लेने के बाद क्या करता है? हर जिला का न्यायाधीश, जिला मजिस्ट्रेट अपने न्यायालय से, हर जिला मजिस्ट्रेट, जिले का न्यायाधीश, जिला मजिस्ट्रेट अपने न्यायालय से या अप, अपने न्यायालय के अधीनस्थ हर ऐसे न्यायालय में निकाली गई जो आदेशिका होती है, जो आपका प्रोसेस होती है, उसका एग्जीक्यूशन और उसका सर्विस, ठीक है, नियोजन के किए जाने से आवश्यक चपरासियों की संख्या नियत करेगा और समय समय पर क्या कर सकता है, परिवर्तन कर सकता है। मतलब आपकी जो प्यून की नंबर ऑफ प्यून की संख्या कौन नियोजित करेगा, पहली चीज तो ये बोल रहा है हाई court डायरेक्ट करेगा, ठीक है, और हाई court डायरेक्ट करेगा स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल से। तो हर जिले का न्यायाधीश या उसके अधीन कोई सबऑर्डिनेट court है तो वो भी क्या करेगा, उसके सर्विस, सर्विस कराने के लिए या किसी भी प्रोसेस को एग्जीक्यूशन कराने के लिए चपरासियों की संख्या क्या कर देगा, नियत कर देंगे, ठीक है। अकेला यहाँ से यही वाली चीज आपको निकल के आ रही है। आगे मुसफ्फल court के बारे में क्या बोला है, मुसफ्फल court में चपरासियों की संख्या, ये एक एक्ट है 1865 के अधिनियम की संख्या 11 में उच्च न्यायालय की मामूली अधिकारिता के स्थानीय सीमा के बाहर अगर कोई न्यायालय विधि का समीकरण या संशोधन करने के लिए अधीन स्थापित लघुवाद न्यायालय के प्रयोजन के लिए जिला न्यायाधीश के न्यायालय के अधीनस्थ समझा जाएगा। सबकी सीधी बात, क्या समझा जाएगा, वो जिला न्यायालय के अधीनस्थ court समझा जाएगा। मुसफ्फल court क्या समझा जाएगा, वो समझा जाएगा कि आपका जिला न्यायालय मतलब आपका जो डिस्ट्रिक्ट जज है उसके अधीन कोई जो सबॉर्डिनेट जज है ना, वो आपका मुसफ्फल court मतलब अदर court बोला है इसको, क्या बोलते हैं, डिवीजन court, मतलब डिवीजन के डिस्ट्रिक्ट भाग में बांट दिया, डिवीजन को क्या कर दिया, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट बना दिया, तो वो क्या कर जाएगा, वो आपका एक हो जाएगा जिला court और जिला court के जो सबॉर्डिनेट हैं उसके हिसाब से क्या करेगा, वो सबॉर्डिनेट है और उसके हिसाब से आपकी चपरासी की संख्या नियुक्त कर देगा। और एक्ट है आपका 1865, ठीक है, क्योंकि वो कहाँ है, वो हाई court की ऑर्डिनरी जुरिस्डिक्शन के बाहर अगर कोई आपका court है, हाई court की ऑर्डिनरी जुरिस्डिक्शन के बाहर अगर कोई court है, ठीक है, तब उसके बारे में अगर कोई सूट है, कोई एग्जीक्यूशन कराना, उसकी, उसका अगर कोई एग्जीक्यूशन कराना है, उसकी तामीली करानी है, सर्विस कराना है, ठीक है, तब आपकी प्यून की संख्या नियोजित कर देगा कौन, आपका जो आपका मुसफ्फल court है वो, ठीक है। और ये बोला गया है कि ये किसके अधीन समझा जाएगा, मुसफ्फल court आपके जिला जज के अधीन, मतलब जिला court के अधीन समझा जाएगा, ठीक है। 23 क्या बोल रहा है, 23 राजस्व न्यायालयों में चपरासियों की संख्या के बारे में बात कर रहा है। अब देखो इसमें 21 में क्या था, 21 में आपका आदेशिका की fees टाइम टेबल टेबल बता दी थी कि एक टेबल रहेगी, इस टेबल में आपकी एग्जीक्यूशन की और सर्विस की fees दी रहेगी, वो इंग्लिश फॉर्म में भी दी रहेगी और किस फॉर्म में दी रहेगी आपकी हर देसी लैंग्वेज में लिखी रहेगी जिसको वो समझना चाहेगा, ठीक है। इसके बाद हमने क्या पढ़ा, 22 पढ़ा। 22 में हमने पढ़ा कि भैया जिला या अधीनस्थ कोई इसके court है, ठीक है, तो उसको क्या कैसे किया जाएगा, वो अपने डिसाइड खुद कर लेंगे, लेकिन हाई court पहले क्या लेगी, स्टेट गवर्नमेंट से अप्रूवल लेगी, फिर डायरेक्शन देगी, फिर जिला जज या उसके अधीनस्थ कोई court है वो अपनी प्यून की संख्या क्या कर लेंगे, नियत कर लेंगे। उसके बाद जो मुसफ्फल court है वो मुसफ्फल court भी क्या समझा जाएगा, जिला जज के मतलब जिला court के अधीनस्थ ही समझा जाएगा, और सेम प्रोसीडिंग किसकी रहेगी, 22 जैसी रहेगी। उसके बाद 23, 23 क्या बोला, 22 जैसी रहेगी। उसके बाद 23 रेवेन्यू court के चपरासियों की संख्या के बोले हो रहा है कि भैया नंबर ऑफ प्यून कैसे डिसाइड करोगे, तो इसमें लिखा है subject to the rule to framed by the chief controller revenue authority, chief controller revenue authority and approval by state government, every officer performing to function collector of a district shall fixed and many number time to time alter, ठीक है। सबकी सीधी बात ये बोल रहा है, ये ये बोल रहा है कि मुख्य नियंत्रक राजस्व प्राधिकारी द्वारा बनाए गए या राज्य सरकार द्वारा अनुमोदित नियम के अधीन रहते हुए जिले का कलेक्टर कृत्यों का पालन करने वाला, जिले के कलेक्टर के अधीन अगर कोई कृत्य का पालन करने वाला अगर कोई अधिकारी है, वह अपने न्यायालय या अपने अधीनस्थ न्यायालय में निकाली गई कोई न्यायाधीशिका है, तामीली है और उसमें आवश्यक चपरासी की संख्या लग रही है, तो वो क्या कर देगा, नियत कर देगा और टाइम टू टाइम क्या कर लेंगे, वो चेंज कर लेंगे। इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो आपका लग रहा है कौन सा, chief revenue authority, chief revenue authority, ये क्या कर रहा है, ये रूल बना रहा है। पहली चीज ये क्या कर रहा है, या तो कोई रूल बना दे, ठीक है, इस हिसाब से, या तो दूसरी चीज में ये बोल रहा है कि भैया स्टेट गवर्नमेंट क्या करे, स्टेट गवर्नमेंट की आपको अप्रूवल मिल जाए अनुमोदित करके, स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल करके अगर कलेक्टर के अधीन, कलेक्टर के अधीन अगर कोई काम करने वाले कोई भी ऑफिसर हैं, अगर वो क्या करते हैं, कोई सर्विस जारी करते हैं, कोई एग्जीक्यूशन के लिए प्रोसेस की, एग्जीक्यूशन के लिए प्रोसेस के सर्विस के लिए अगर किसी प्यून को भेजते हैं तो वो प्यून की संख्या को क्या कर सकते हैं, वो नियत कर सकते हैं और टाइम टू टाइम क्या कर सकते हैं, अल्टर कर सकते हैं। ये वाली चीज़ आपको 23 में, मतलब अगर जनरल क्वेश्चन पूछे तो रेवेन्यू court में प्यून की संख्या कौन नियुक्त करेगा, आपका चीफ रेवेन्यू ऑफिसर करेगा। दूसरा आपका कौन करेगा, स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल लेने से जिला कलेक्टर जो है उसके अधीनस्थ जो काम करने वाले हैं वो टाइम टू टाइम क्या करने वाले हैं, वो अपने, अ, प्यून के संख्या को क्या करेंगे, नियत कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो मुसफ्फल court में चपरासी की संख्या कौन नियुक्त करेगा, जैसा कि 22 के पहले वाले पार्ट में पढ़ा था सेम वैसे ही है, क्योंकि जो मुसफ्फल court है वो जिला court के अंदर ही समझा जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया पूरा मैटर, ठीक है। 25, चैप्टर 5 25, ठीक है, ऐसे याद रखना। क्या बोला है, the code of levy of fees के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, of the mode of levy of fees के बारे में, फीसों के उद्ग्रहण का ढंग कैसा होगा। चैप्टर 5 ये बोल रहा है मोड। अब मोड कैसा होगा आपका, लेवी और fees का कैसा मोड होगा, देखिए समझिए, ठीक है। 25, 26, 27, 28, 28 ए, 29 और आपका 30, ठीक है। ये वाली चीज आपको समझनी है, ठीक है, समझो क्या बोला है, फीसों के स्टाम्प द्वारा वसूली। अगर collection to fees by stamp, पहली चीज तो स्टाम्प से आप क्या करोगे, वसूल करोगे, वैसे इतना याद रखना है। पहली चीज किससे वसूलना है आपको, स्टाम्प ड्यूटी से। पहली चीज 25 में सिर्फ याद रखना, फीसों का उद्ग्रहण कैसे किया जाओगे, लेवी ऑफ fees का उद्ग्रहण कैसे करोगे, स्टाम्प से करोगे, इतना ही कहानी खत्म करोगे, ठीक है। 26 में आ जाओ, ये लिखा है स्टाम्प टू इम्प्रेस्ड एंड अब आसंजक होना, मतलब स्टाम्प दो तरीके से हो सकते हैं, एक तो आपका कैसा है, आपका एक तो आपका है इम्प्रेस्ड स्टाम्प, कैसा होता है आपका, आपका इम्प्रेस्ड होता है, और दूसरा जो स्टाम्प बताया गया है वो कैसा बताया गया है आपका एडेसिव, दूसरा बताया गया है एडेसिव बताया गया है, एडेसिव। पहला होता है इम्प्रेस्ड, दूसरा होता है आपका एडेसिव बताया गया है, ठीक है। इस अधिनियम के अधीन प्रभार्य fees का जो द्योतक करने के उपयोग करने के लिए कोई स्टाम्प छापित है या संजक है, मतलब एडेसिव है या कोई इम्प्रेस्ड है, ठीक है, तब क्या है प्रिंटेड बोलते हैं, इम्प्रेस्ड मतलब प्रिंटेड, ठीक है, और एडेसिव मतलब चिपकाना, है ना, ये चिपके हुए फॉर्म में होते हैं, ठीक है, और ये क्या होता है प्रिंटेड फॉर्म में होते हैं, तो ये वाली आपको याद रखना, ये प्रिंटेड ये चिपकाना होता है, ठीक है, एडेसिव, ठीक है। अब इसमें बोला गया है कि भागता है, चाहे या तो होली हो, चाहे तो होली प्रिंटेड हो या होली अफिक्सेड हो, या तो पार्टली प्रिंटेड हो या पार्टली अफिक्सेड हो, ठीक है, इसके बारे में बोल रहा है। तब क्या होगा, तो जैसे कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट शासकीय राजपत्र द्वारा अनुसूचित टाइम टाइम पे क्या करे, वृद्धिनिष्ठ करे, वैसी वैसी आपको क्या होगा, स्टैंप को आपका ये वाली फॉर्म होगी, इम्प्रेस्ड और एडेसिव, इम्प्रेस्ड और एडेसिव। जैसा इम्प्रेस्ड और एडेसिव कौन बताएगा, वो आपका state government by notification, central government by notification, क्योंकि पढ़ के आए हैं अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट लिखा है वहां पे, बाय नोटिफिकेशन, राजपत्र नोटिफिकेशन बोलता है उसको, गजेटेड।
सर ट्वेंटी सिक्स ये आपने जो सब्जेक्ट
हाँ ना, ये 26 ही तो है, यहीं के यहीं, ठीक है, 27 है अब ये, ठीक है, अब ये 27 यहीं के यहीं 26 समझ लिया।
हाँ सर आपका तो ट्वेंटी फाइव
आ जाइए 27, ये भी स्टाम्प से ही रिलेटेड है। Rule of supply number of the revenue keeping account of stamp, stamp के प्रदाय संख्या और नवीकरण लेख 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 लेखे रखे जाने के लिए नियम। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या करेगी, ये टाइम टू टाइम नियम बनाएगी, ठीक है। कौन बनाएगी नियम? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट नियम बना रही है। अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मतलब स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों क्या नियम बना रही है? पहली चीज तो आपका बना रही है सप्लाई का, स्टाम्प सप्लाई का, दूसरी चीज नंबर का, ठीक है, और तीसरी चीज आपका रेवेन्यूअल और कीपिंग अकाउंट, और कीपिंग अकाउंट्स ऑफ स्टाम्प, है ना। ये सब किसके बारे में है? आपके स्टाम्प के बारे में अप्रोप्रिएट रूल बना रही है, ठीक है। कैसे रूल बनाएगी यहाँ से लिख लीजिए, ठीक है। पहला जो बना रही है न्याय fees, न्यायालय fees या प्रतिदाय के भुगतान के लिए इलेक्ट्रॉनिक अंतरण की रीति। पहला तो फोन पे बोल रहा है भैया, इलेक्ट्रॉनिक अंतरण की रीति के बारे में बात कर रहा है, manner of electronic transfer of payment of court fees, ठीक है। फोन पे मतलब आपको पहले इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से क्या करना है, आपको ट्रांसफर करना है court fees, ठीक है। दूसरी चीज बी वाला पॉइंट ए का ए बोल रहा है supply for stamp use to be under this act, जो कि इस अधिनियम में बताया गया है, जो आपके शेड्यूल 2 में बताया गया है उसके हिसाब से, जो आपके शेड्यूल फर्स्ट में बताया गया है उसके हिसाब से बता, जो इस अधिनियम में बताया है उसकी fees को आपको क्या करना है, पे करना है। तीसरा जो इसका ए ए है, ये ए है। अब आपके बी, बी वाला पॉइंट क्या बोल रहा है, the number of stamp use to denoting to any chargeable under this act, मतलब अधिनियम की प्रभारी fees द्योतक करने के लिए उपयोग किए जाने वाले स्टाम्पों की संख्या, मतलब स्टाम्पों की संख्या के बारे में भी नियम बना सकता है, नंबर ऑफ स्टाम्प के बारे में, ठीक है, जो कि हमने यहाँ पे लिखा ही है, ठीक है। सी वाला, सी वाला जो बोल रहा है revenue damage and spoil to stamp, मतलब नुकसानग्रस्त या खराब होते हुए स्टाम्प के नवीकरण के संबंध में क्या बना सकता है, नियम बना सकता है कि अगर कोई स्टाम्प खराब हो गया है, रेवेन्यूअल हो गया है, खराब हो गया है, तो उसके संबंध में भी क्या बना सकता है, वो नियम बना सकता है। और जो पांचवा बोला है कीपिंग अकाउंट स्टाम्प के बारे में, है ना, जो आगे मैंने पॉइंट बनाए थे सप्लाई नंबर रेवेन्यू और बस इतना याद रख लो, इसके बाद आपका एबीसीडी यही है, ठीक है, क्लियर। इसका प्रोवाइजो देखिए, हाई court धारा 3 के अधीन उपयोग में लाए गए स्टाम्प की दशा के अधीन न्यायालय में मुख्य न्यायमूर्ति की सहमति से बनाए जाएँगे। मतलब ये धारा 3 सेक्शन 3 में क्या पढ़ के आए थे बताइए, सेक्शन 3 में क्या पढ़ के आए थे? सेक्शन 3 में हमने ये पढ़ा था ना, हाई court की fees, हाई court में fees जमा संदाय के बारे में पढ़ के आए थे ना, ठीक है। तो उसके संबंध में अगर कोई बनाना है, उसके संबंध में अगर कोई स्टाम्प ड्यूटी पे करनी है तो उसके संबंध में नियम कौन बना सकता है, उच्च न्यायालय धारा तीन के संबंध में उच्च न्यायालय के अधीन अगर कोई स्टाम्प लगा रहे हो आप, स्टाम्प के माध्यम से आप क्या कर रहे हो, पे करते हो, स्टाम्प लाते हो, तो उस संबंध में मुख्य न्यायमूर्ति की सहमति से बनाए जाएँगे। क्या बनाए जाएँगे रूल? फिर आपको कंसल्टेशन लग जाएगी भैया, सहमति लग जाएगी, कंसेंट लग जाएगी। सहमति किसकी चाहिए आपको? CJ, chief justice of high court, उस न्यायालय के चीफ जस्टिस की, है ना, उस न्यायालय के चीफ जस्टिस की चाहिए, वो भी सेक्शन थ्री में यदि आप कोई स्टाम्प लाते हो तो। ठीक है, ठीक है, सेक्शन थ्री तो याद है ना, हाँ ठीक है। परंतु ऐसे नियम शासकीय राजपत्र द्वारा प्रकाशित किए जाएँगे जो विधि का बल है। मतलब इनको अगर पूछा जाए कि विधि का बल तभी मिलेगा जब स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी आपको, जैसे सत्तर परसेंट तीन साल का आया तो स्टेट गवर्नमेंट के माध्यम से आया ना, तो इसको लॉफुली क्या मिला, लॉफुली इन्फोर्सेबल हो गया वो, है ना, तो विधि का उसको बल मिला है, तो इसको विधि का बल तभी मिलेगा। ठीक है, ये वाली चीज आपको याद, इसका प्रोवाइजो याद रखना। सेक्शन थ्री का बात करता है आपका, सेक्शन थ्री का बात करता है आपका ट्वेंटी सेवन के माध्यम से। ठीक है, प्रोवाइजो ध्यान रखना आप, है ना, क्योंकि उसमें उच्च न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता में fees का उद्ग्रहण अगर स्टाम्प के माध्यम से कर रहे हो तो आपको उस हाई court के चीफ जस्टिस की क्या लगेगी, सहमति लगेगी। ठीक है, ये वाली बात बोल रहा है वो तो। ठीक है, ट्वेंटी एट पे आ जाइए। ट्वेंटी एट बात करता है अनजाने की बात करता है। कैसा अनजान? देखो, अन अनअवधारणा से ली ली गई दस्तावेज स्टाम्प की किया जाना, मतलब अनजाने में अगर आपने क्या ले लिया है, कोई स्टाम्प, ठीक है, दस्तावेज का क्या ले लिया है, स्टाम्पित किया जाना, मतलब stamping document in inadvertently received के बारे में बात करता है कि कोई भी दस्तावेज जिसे इस अधिनियम के अधीन स्टाम्प होना चाहिए। पहली चीज तो एक आपका क्या है ट्वेंटी एट में कोई भी डॉक्यूमेंट है, जैसे कि कोई डॉक्यूमेंट है और डॉक्यूमेंट इस अधिनियम के अधीन क्या चलिए, स्टाम्प ड्यूटी लगेगी उसकी, क्या लगेगी आपकी, स्टाम्पिट होना चाहिए, स्टाम्प लगे होने चाहिए। अगर स्टाम्प होना चाहिए और वह विधि मान्य नहीं होगी, जब तक स्टाम्प नहीं है तो वह क्या नहीं होगी, विधि मान्य तो नहीं होगी, लॉफुली नहीं होगा वो, और जब तक कि वह स्टाम्पित नहीं कर दिया जाता। किंतु इसका प्रोवाइजो इंपॉर्टेंट है, अकेला वही लिख लेना, है ना। स्टाम्पिंग डॉक्यूमेंट अगर मांगा है तो स्टाम्पिंग डॉक्यूमेंट ही चाहिए ट्वेंटी एट में, और अगर स्टाम्पिंग डॉक्यूमेंट नहीं है तो वो विधि के अनुसार नहीं होगा। ये वाली बात आपको ट्वेंटी एट बोल रहा है, लेकिन इसका प्रोवाइजो ये बोल रहा है कि the document thought mistake and receive to field and court any court and office without being properly stamped। मतलब यदि कोई दस्तावेज भूल से या जाने अनजाने में किसी न्यायालय या किसी कार्य कार्यालय में ले ली जाती है, अगर कोई दस्तावेज है कोई भूल से बिना स्टाम्प के ले लिया है, ठीक है, तब पीठासीन न्यायाधीश जो जो पीठासीन है, जो न्यायाधीश है, न्यायाधीश में कार्यालय का जो प्रधान है या उच्च न्यायालय की दशा में ऐसे न्यायालय का कोई भी न्यायाधीश है, यदि वह आवश्यक समझे तो आदेश दे सकता है कि ऐसी दस्तावेज को निर्देशानुसार स्टाम्प किया है और ऐसी दस्तावेज को स्टाम्प किए जाने पर वह हर संबंधी कार्रवाई में क्या हो जाएगा, विधिमान्य हो जाएगा और वह आरंभ में ही उचित रूप से स्टाम्प की गई थी। मतलब सीधी सीधी बात, इनने बोला है कि जाने अनजाने में अगर भूलवश अगर आपने कोई भी डॉक्यूमेंट क्या कर लिया है, आपने ले लिया है और जिसको जरूरी था कि वो स्टैंप के माध्यम, स्टैंप के माध्यम से ही क्या होगा लॉफुली, तो उस माध्यम में यह बोला है कि यदि किसी court ने, यदि किसी court में किसी कार्यालय के प्रधान में अगर उसको लगता है किसी court में चलो ठीक है कि अब जब नहीं लिया तो अब ले लो, ठीक है, आदेश दे दिया कि चलो ठीक है लो, उसमें डॉक्यूमेंट जरूरी था लो, तो उसमें डॉक्यूमेंट में स्टाम्प ड्यूटी लेंगे, स्टाम्प ले लिया, स्टाम्प करा लिया तो वो मानी जाएगी जैसा वो स्टार्टिंग में था ना, स्टार्टिंग में भी स्टाम्प था वो, ठीक है, समझ में आ रही बात कि नहीं, ठीक है। ऑर्डर कौन दे रहा है, कार्यालय का प्रधान। देखो स्टाम्प के लिए अगर आप मिस्टेक कर देते हो, मिस्टेक मतलब इसमें जो जाने अनजाने वाली बात बोली है या कोई मिस्टेक भूलवश आप कर देते हो और आपने क्या किया, डॉक्यूमेंट विदाउट स्टाम्प के, विदाउट डॉक्यूमेंट क्या किया, विदाउट स्टाम्प के आपने क्या किया है, विदाउट स्टाम्प के आपने क्या किया है, एक्सेप्ट कर लिया है, क्या कर लिया है, एक्सेप्ट कर लिया विदाउट स्टाम्प के, तो आपका जो ऑफिसर है वो प्रधान ऑफिसर है कार्यालय का, है ना, चीफ है ना, और जो आपका हाई court का कोई भी जज है, और ये क्या देंगे, ऑर्डर देंगे, ये देते हैं आदेश, और ये आदेश देंगे कि भैया उस डॉक्यूमेंट में स्टाम्प लगाना ज़रूरी है, आप स्टाम्प लो, और ये ऑर्डर जो स्टाम्प लगाने का ऑर्डर है, और जिस टाइम पे फर्स्ट इंस्टेंस में आपने जो डॉक्यूमेंट क्या किया था, एक्सेप्ट किया था, तो ये डॉक्यूमेंट स्टाम्प वाला माना जाएगा उसी दिन से, ठीक है, समझ में आ रहा। जिस दिन आपने पहला डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट कर लिया था विदाउट स्टाम्प से, मतलब without stamp document equal to stamped document, ठीक है। आ जाइए 28 समझ में आया, ठीक है, आगे 28 ए ये बोल रहा है रिकवरी टू डिफेक्ट और अनपेड court fees, मतलब recovery to defect unpaid court fees, मतलब असमादत्त या कम न्यायालय fees की वसूली कैसे होगी। देखो तीन न्यायालय बोले गए हैं, कौन कौन से न्यायालय बोले गए हैं 28 ए में, देखो आपको अभी तक पढ़ के आए हैं हम, सिविल, रेवेन्यू और क्रिमिनल है, है ना, ठीक है, तीनों के बारे में अभी पढ़ा है, ठीक है। अगर इनके द्वारा कोई मामले का क्या किया जा रहा है, डिस्पोजल किया जा चुका है, ठीक है, किया जा चुका है, और इसके अभिलेख की कोई परीक्षा में कोई लोक अधिकारी पाता है कि इस अधिनियम में या तत्समय प्रवृत्त बनाए गए नियम के अधीन जो fees आपको पे करनी थी, ठीक है, वो प्रदर्शित या अभिलिखित दस्तावेज पर नहीं दी गई है, जो आपने डॉक्यूमेंट दिया है उस पर आपने fees नहीं दी गई है, तो आप क्या करोगे, आप पर्याप्त रूप से दी गई है या कम दी है, या तो fees दी नहीं है या तो आपने क्या दी है, कम दी है, तो वह न्यायालय पीठासीन अधिकारी या जो राजस्व अधिकारी है इस तथ्य की क्या करेगा, रिपोर्ट करेगा।
ठीक है, अब ये बोल रहा है कि आपने क्या किया है, किसी मामले का क्या किया है, डिस्पोजल किया है, निपटारा किया है, और उस निपटारे पे जो डॉक्यूमेंट पेश किया था, जो डॉक्यूमेंट क्या किया गया था, पेश किया गया था, उस पे लगनी थी क्या, court fees. और वो court fees क्या थी आपकी, कम थी। पहली चीज़ तो आपकी court fees क्या थी, कम थी, या तो आपने दी ही नहीं थी, ठीक है। जब या तो कम थी या तो आपने दी नहीं थी, तो फिर जो ऑफिसर है, कौन, वो ऑफिसर आपको court को, किसको, court को, या तो court को या तो रेवेन्यू अधिकारी को, है ना, या तो रेवेन्यू ऑफिसर को इस फैक्ट की या जो इस तथ्य की क्या देगा, आपको रिपोर्ट करेगा। ये ऑफिसर क्या करेगा, आपको रिपोर्ट के भैया सर इसमें तो आपका court fees जो आपने दी थी प्रतिनिष्ठ है ना, क्योंकि वो लोक सेवक पा रहा है ना, लोक ऑफिसर पा रहा है कि भैया इसमें तो आपको डॉक्यूमेंट के साथ आपको fees देनी थी और fees दी भी है तो कम दी है, तो फिर रिपोर्ट करता है। पहली वाले में रिपोर्ट है, जैसे लैंड रेवेन्यू लगता है ना लैंड पे, अब लैंड रेवेन्यू देने का आपका दायित्व होता है, लैंड रेवेन्यू आप कम देते हो तो जो जांच करता है आपका, जो सर्वे करता है उस चीज़ का कि लैंड रेवेन्यू आ गया नहीं आया, कितना आया कैसा आया, वो रिपोर्ट करेगा court को कि भैया इसने क्या नहीं किया है, लैंड रेवेन्यू फुल पे नहीं किया है, या तो लैंड रेवेन्यू दिया नहीं है। तो पहले में रिपोर्ट हो गई। दूसरे में क्या बोल रहा है कि ऐसा पीठासीन अधिकारी या रिपोर्ट की शुद्धता का मतलब स्वतः समाधान करने के पश्चात, अब ये जो रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट की बैठेगी भैया जांच, रिपोर्ट की जांच कौन करेंगे, ये तीन लोग करेंगे। और रिपोर्ट की जांच क्या करेंगे, तीन लोग करें और उनको पाता है, क्या पाया उनने कि अंतिम निष्कर्ष ये पूछा अभिलिखित करेगा कोई उचित fees चुकाई नहीं गई। मैं तो चाह ही रहा था कि वो ये बोल दें कि वो fees ना मिल पाई भैया, कि आपकी दस लाख रुपए fees थी, उनने पाँच लाख रुपए दी है, बाकी fees नहीं दी है, तब क्या करेगा, तो दे fees की रकम का या व्यक्ति का जिससे fees का उसका अंतर है, कोई वसूली होगी या उसका अवधारण करेगा। मतलब सीधी बात, अगर fees नहीं है तो आपसे fees क्या की जाएगी, रिकवर की जाएगी। खत्म बात यार, इतनी सारी चीजें बोल दी। सीधा सीधा ट्वेंटी एट ए में ये बोलना था, सिविल court है, रेवेन्यू court है, क्रिमिनल court है, किसी मामले का डिस्पोजल कर चुका है और जो डॉक्यूमेंट जो आपने पेश किया था उस पर कोई ऑफिसर पाता है कि भैया आपने डॉक्यूमेंट के साथ जो fees दी थी वो कम दी थी, कम दी थी तो उसकी रिपोर्ट कर देगा इन वाले court को। अब इन वाले court को रिपोर्ट करा, इनने रिपोर्ट की जाँच करी, रिपोर्ट की जाँच करने के बाद इनने पाया कि भैया वो जो डॉक्यूमेंट पे जो fees थी वो fees आपको क्या कर रही, कम दी गई है, तो आप fees क्या करोगे, रिकवर कर लोगे। खत्म बात। ठीक है, इसका जो तीसरा सबसेक्शन बात करता है, क्या बात कर रहा है, उपधारा दो के अधीन निष्कर्ष में अभिलिखित करने के पश्चात, मतलब इसके बाद फिर कंक्लूजन पे पहुंचा, उसके बाद क्या बोला, पीठासीन अधिकारी राजस्व अधिकारी यदि निर्दिष्ट व्यक्ति को कारण दिखाने का नोटिस जारी कर सकेगा और अवधारित fees चुकाने का आदेश क्यों ना दिया जाए, है ना, यदि पर्याप्त कारण प्रदर्शित नहीं करता तो पीठासीन अधिकारी निष्कर्ष पे पहुंच सकेगा, पुष्टि करेगा कि ऐसे व्यक्ति को नोटिस की तारीख से पूछ उचित fees चुकाने वाला आदेश देगा। मतलब सीधी सीधी बात, इसमें तो सीधा बोल दिया कि fees चुका भी सकता है, या तो आपसे पूछा जाएगा कि भैया आपने fees क्यों नहीं चुकाई, या तो कोई कम रह गया हो तो थोड़ा सा आपको fees चुकाना पड़ेगा। तीसरे वाले सबसेक्शन में ये बोल रहा है कि यदि आपको हमने क्या किया, हम तो कंक्लूजन पे पहुँचे, हम इस कंक्लूजन पे पहुँचे कि आपको 20 तारीख को पेमेंट करनी थी, लेकिन आपने 20 तारीख को पेमेंट नहीं करी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रीजन देना पड़ेगा। और रीजन आप नहीं देते हो तो आपको नोटिस जाएगा, और आपको नोटिस जाएगा और फिर ऑर्डर जाएगा नोटिस के साथ कि आपको fees क्या करनी पड़ेगी भैया, पे करनी ही पड़ेगी, आपको उचित fees तो आपको पे करनी ही पड़ेगी। ठीक है, चौथा वाला ये बोलता है कि यदि ऐसा व्यक्ति है जिसे नोटिस जारी करने के अनुसार fees चुकाने में असफल रहता है, अब भैया वो fees चुकाने नोटिस भी मिल गया कि भैया fees देनी है और आप fees चुकाने में क्या रह गए, असफल रह गए, तब क्या होगा, तब एक ही चीज देखने मिल रही है कि जो आपका प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो प्रमाण पत्र से लैंड रेवेन्यू के तौर पे क्या करेगा, वसूल किया जाएगा। और यही आपका प्री का क्वेश्चन बनने वाला है। मतलब टोटल सार एक ही निकल रहा है कि आपसे जो रिकवरी की जाएगी वो रिकवरी कैसे की जाएगी, लैंड रेवेन्यू के तौर पे की जाएगी। क्लियर? 29, 29 पढ़िए, क्या लिखा है, अमेंडेड डॉक्यूमेंट के बारे में बात करता है कि भैया दस्तावेज के संशोधन, अगर कोई भूल हो गई, अगर मूल आशय के अनुरूप में बनाने के कोई उद्देश्य से संशोधित की जाती है कि भैया आपका इंटेंशन कैसा है, गुड फेथ है, अगर कोई मिस्टेक हो गई थी आपको डॉक्यूमेंट बनाने में तो आप क्या कर सकते हो, अमेंड कर सकते हो, मतलब नया स्टाम्प के साथ आप लगा सकते हो, लेकिन नया स्टाम्प शुल्क पर अधिरोपित करना आवश्यक नहीं होगा। मतलब अगर आपने अमेंड कर दिया है, अगर आपने न्यू स्टाम्प लगाया है तो फिर आपको शुल्क नहीं लगाई, क्योंकि आपने क्या करी है भैया, भूल कर दी है, आपसे क्या हो गई है, मिस्टेक हो गई है। मतलब 29 में सिर्फ एक ही याद रखना, अमेंडेड, अमेंडेड, अमेंडेड डॉक्यूमेंट के बारे में बात करता है, अमेंडेड डॉक्यूमेंट के बारे में बात करता है। और यहाँ पे जो स्टाम्प लगता है नया वाला, उसकी fees आप पे अधिरोपित नहीं की जाएगी, ये वाली बात आपको याद रखना है। आइए सेक्शन 30, सेक्शन 30 बोलता है कैंसिलेशन ऑफ स्टाम्प, स्टाम्प का रद्द किया जाना, स्टाम्प के रद्द किए जाना एक ही पर्टिकुलर सेक्शन पूछता है। क्या बोल रहा है ये, ये, ये बोल रहा है कि जब तक कोई दस्तावेज इस अधिनियम के अधीन कोई स्टाम्प अपेक्षित करा था, है ना, हमने आपसे स्टाम्प मांगा था, लेकिन किसी भी न्यायालय या कार्यालय में समय समय पर नियुक्त करें ऐसे किसी भी दस्तावेज की प्राप्ति के लिए रद्दकरण चित्रमात्र पंच करके स्टाम्प पर अधिनियमित मूल्य का अछूता रहे और ठीक है, ठीक है, भाग निकला भाग जला दिया जाएगा और नष्ट कर दिया जाएगा। परंतु न्यायालय fees इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के अंतरण के संदेह या स्टाम्प को निरस्त करने के लिए सक्षम प्राधिकारी भुगतान का सत्यापित करेगा और न्यायालय की fees का कंप्यूटर प्रविष्ट लॉक करेगा और हस्ताक्षर पृष्ठांकित और न्यायालय की fees संदेह करेगा और लॉक किया जाएगा। छोड़ दो ये वाला, सिर्फ एक ही बोलना, एक ही सेक्शन याद रखना है 30 में कि आपका स्टाम्प का कैंसिलेशन के बारे में बात करता है कि मतलब आपने जो स्टाम्प दिया है वो आपसे कटा फटा है या थोड़ा भाग उसका जल गया तो उसको क्या कर देगा, वो कैंसिल कर देगा। ठीक है, ये वाली चीज आपको याद रखनी है, है ना, क्योंकि रद्द तब तक नहीं किया जाएगा जब तक ना तो फाइल की जाएगी ना ही कोई कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, जिस डॉक्यूमेंट में स्टाम्प लगना है उस डॉक्यूमेंट का स्टाम्प जब लगना है, जब तक आप स्टाम्प ड्यूटी नहीं भरोगे, स्टाम्प नहीं लगाओगे, स्टाम्प नहीं करोगे, जब तक की कार्रवाई आपकी आगे नहीं भरी जाएगी। ये वाली आपको बात रखना है, ठीक है। और आपने अगर स्टाम्प लगा भी दिया है और ओरिजिनल वैल्यू को छूता ही नहीं है वो, तो आपका कैंसिल कर देगा वो, है ना। या कोई पार्ट उसका कोई खराब है तो भी आपका क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा। प्रोवाइजो आप देख लेना, प्रोवाइजो में तो सीधा सीधा ये बोल रहा है कि प्रमाणिक द्वारा अधिकारी उसको हस्ताक्षर करेगा, लॉक करेगा, केबीसी खेल लेगा कि लॉक कर दिया जाए इसको और फिर आगे आपका हो जाएगा वैलिड, ठीक है। Chapter six, chapter six miscellaneous part के बारे में बात करता है। अच्छा, हमारा जो चैप्टर था वो चैप्टर कौन कौन से आपके सेक्शन रिपील्ड थे, 24 रिपील्ड था, ठीक है। इसमें 31 और आपका 32 रिपील्ड था, उसमें सेक्शन 2 भी आपका क्या था, रिपील्ड था। ये सब रिपील्ड हम कर देख के आए कि नहीं आए, यही देख के आए हैं, ठीक है। तो रिपील्ड रिपील्ड कितने मिले, 31 है, 32 है, 24 है और आपका 2 है, ठीक है। और कोई मिला क्या, और कोई मिला क्या इसके अलावा? देख लो, और कोई तो नहीं मिला, नहीं तो फिर फ्री में पूछ ले और आप लगा के आ जाओ, हाँ सर ये तो बिल्कुल मैंने देखा है, ये वाला तो चीज़ पड़ी है, ठीक है। सेक्शन की बात कर रहा हूँ बस, जहाँ तक मेरे ख्याल से नहीं होगा, है ना। चलो उसके बाद 33 आ जाओ, सीधा सीधा मिसलेनियस पार्ट के बारे में बात कर रहा है। 33 क्या बोल रहा है, दांडिक मामलों में ऐसी दस्तावेज ग्रहण किया जाना जिसके लिए उचित fees संदेह नहीं है। मतलब आपका क्रिमिनल केस में ऐसे डॉक्यूमेंट को एडमिसिबल कर दिया और उसके लिए आपने fees भी क्या नहीं करी, संदेह नहीं करी, पे नहीं करी है। मतलब आपको इसको देखना पड़ेगा। देखो कैसे, आप देखिए, ठीक है। जब कभी पीठासीन अधिकारी की राय में दंड न्यायालय में से किसी भी दस्तावेज के बारे में उसे fees संदेह नहीं की जाती है, फाइल की जाती है, प्रदर्शित किया जाना कि न्याय का निष्पादन के निष्फलता के निवारण के लिए आवश्यक है, तो धारा 6 के अंतर्विष्ट कोई भी बात पर प्रभाव डालने वाली, प्रतिषेध करने वाली नहीं समझी जाएगी। मतलब यहाँ पे सीधा सीधा लिखा है सेक्शन 6 पर अप्लाई नहीं होगा, सेक्शन 6 पर अप्लाई नहीं होगा। कौन सा सेक्शन? 33। ये किसके बारे में बात करता है? क्रिमिनल कोड के बारे में, कि क्रिमिनल कोड में, जबकि हम सेक्शन 6 में क्या पढ़ के आए थे, सेक्शन 6 में क्या पढ़ के आए थे, 4 के साथ 6 पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? नो fees नो एडमिसिबल, लेकिन इसमें बोला है नो fees एडमिसिबल, ठीक है। किस मामले में? क्रिमिनल मामले में। क्यों? क्योंकि उसके लिए एंड ऑफ जस्टिस के लिए आवश्यक है कि उसको आप एक्सेप्ट करो, ठीक है। तो क्रिमिनल मामलों में आपको लिखना है नो fees प्लस एडमिसिबल, इसलिए सेक्शन 6 इस पे एप्लीकेबल नहीं होगा। क्लियर हुआ? आगे और सेक्शन 4 भी लिख लो, क्योंकि अपन ने वहां भी पढ़ा है, तो सेक्शन 4 भी ठीक है। आगे अब 34 क्या बोलता है, सेल ऑफ स्टाम्प्स के बारे में बात करता है कि स्टाम्पों का विक्रय कैसे होगा, है ना। देखिए कैसे होगा स्टाम्पों का विक्रय, ठीक है। समुचित अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, यदि इस अधिनियम के अधीन उपयोग किए जाने वाले जो भी स्टाम्प हैं, जो भी विक्रय का विनियमन करने वाले हैं, मतलब जो उनको रेगुलेट करने, regulating to sale of stamp use of in this act, ठीक है, person by whom along such sale is to be conducted, duty and remuneration of such persons के बारे में बात करता है। मतलब appropriate government time to time क्या बनाएगी, आपसे नियम बनाएगी, बनाएगी कि नहीं बनाएगी, बनाएगी। और इसका जो तीसरा वाला पढ़ लो, तीसरा वाला है ना, वो तो गजेटेड नोटिफिकेशन के माध्यम से। तीसरा वाले में लिखा है कि अवधि, ये बोला है कि स्टाम्प बेचने के लिए नियुक्त अगर जिस व्यक्ति को किया है और इस धारा के अधीन वो अवज्ञा करता है, मतलब वो क्या कर रहा है आपका, अवज्ञा कर रहा है, ठीक है, बात नहीं मानता है, कुछ अल-, मतलब 100 रुपए का स्टाम्प को 1000 में बेच रहा है, ठीक है, कुछ भी करता है, ठीक है, तो ऐसे में और उसे ना तो नियुक्त किया गया स्टाम्प बेचने के लिए, पहली चीज, पहला चीज जिस व्यक्ति को नियुक्त किया गया स्टाम्प के लिए वो अवज्ञा कर रहा है, वो उनका वायलेशन कर रहा है, जो नियम और कंडीशन बनाई उसका वायलेशन कर रहा है, या तो ऐसे पर्सन को अपॉइंट ही नहीं किया गया और वो स्टाम्प बेच रहा है, तो कितना जुर्माना है, 6 माह और 500 रुपए जुर्माना है। 34 में आपका है सेल ऑफ स्टाम्प के बारे में, सेल ऑफ स्टाम्प के बारे में बात करता है। वो बोलता है भैया 6 माह का क्या है, 6 मंथ का हम आपको जुर्माना देंगे और 500 रुपये, क्योंकि टाइम टू टाइम क्या बनाता है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट नियम बनाता है। आपका अप्रोप्रिएट जो गवर्नमेंट है टाइम टू टाइम क्या बनाएगा, नियम बनाएगा, ठीक है, और टाइम टू टाइम नियम बनाएगा सेल करने के लिए। और सेल करने के पावर किसके पास, जो तो अब उसे अपॉइंट करेगा उसके पास रहेगी, और जिसको वो अपॉइंट नहीं करता, अगर वो सेल करते हुआ पाया गया या उसका वायलेशन करता हुआ पाया गया तो 6 माह जुर्माना, 6 माह कारावास और 500 रुपये जुर्माना है। समझ में आ गई बात, या दोनों है, ठीक है, दोनों भी लिखा है। थर्टी फाइव, 35 क्या बोल रहा है देखिए, 35 क्या बोलता है देखो, देखो 35 क्या लिखा है,
इसको कम करने या उसका परिहार करने की
fees को कम करने या उसका परिहार करने की शक्ति, power to reduce and remit fees के बारे में बात करता है। कौन करेगा, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, लिख लो। 35 में fees को कम कौन करेगा, fees को कम कौन करेगा भैया आपका अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट।
ठीक है, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मतलब समझने वाली बात सिर्फ आपके 21, 22, 20, 21, 22, 23, यहाँ पे सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल लगी है, ठीक है, बाकी उनके अधिकारी अलग-अलग हैं। ये वाली याद रखना प्यून के नंबर सेट करने के लिए, बाकी तो आपका सब ठीक है। आइए 36 लास्ट है ना, क्या बोल रहा है, सेविंग, सेविंग क्लॉज बोलते हैं इसको, सेविंग दी है, saving to fees of the certain officer of high court, मतलब उच्च न्यायालय के कुछ अधिकारियों के fees के बारे में व्यावृत्ति बोली है कि जो आपका चैप्टर 2 था और जो आपका चैप्टर 5 था, फोर्ट विलियम ने उच्च न्यायालय महालेखा पाल और संदाय उन फीसों में उच्च न्यायालय का कोई अधिकारी स्वावलंबन के अतिरिक्त fees का अनुज्ञात करता है उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। सेविंग क्लॉज है, मतलब कौन कौन पे एप्लीकेबल नहीं होगा इस अधिनियम के चैप्टर 2 और चैप्टर 5 पे जो उच्च न्यायालय के जो महालेखापाल हैं, है ना, accountant general of high court, accountant general of high court, ठीक है, याद रखना उसके बारे में, है ना। चैप्टर 2 और चैप्टर 5 पे लागू नहीं होगी। और हाई court के अधिकारी जिसे कमीशन को रिसीव करता है जो सैलरी नहीं है तो certain officer of high court, है ना, उन पे एप्लीकेबल नहीं होगी। मतलब आपका जो चैप्टर है, चैप्टर 2 कहाँ से कहाँ तक दिया था, 3 से लेके 5 तक, और चैप्टर 5 कहाँ से कहाँ तक दिया था आपका, 25 से लेके 30 तक दिया था, उस पे क्या नहीं होगा, एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। 36 ये वाली बात बोल रहा है, ठीक है, एप्लीकेबल नहीं होगा। कमीशन जो रिसीव करते हैं, जो कमीशन रिसीव करते हैं और उनको क्या नहीं होती, उनकी कोई सैलरी नहीं होती है, ठीक है। तो ये नहीं बोलोगे कि उनकी court fees पे करो, उसको सेविंग क्लॉज है उन पे, ठीक है। अगर सैलरी नहीं है तो certain officer of high court. आगे देखो, ये पूरी आपकी क्या दी है, लिस्ट दी है, इसमें बोलेरम fees के बारे में शेड्यूल फर्स्ट में लिस्ट दी है, है ना। तो लिस्ट कुछ कुछ तो हम आगे देख के आ चुके हैं, है ना। 2 रुपये, 2 रुपये, 4 रुपये, 5 रुपये, 2 रुपये। एक काम करना, दो दो रुपये वाले की लिस्ट अलग बना लेना, पाँच पाँच रुपये वाले की लिस्ट अलग बना लेना, और जो आपका सेकंड शेड्यूल है ये तो आप एज it is याद कर लेना, है ना। आवेदन अर्जी की fees कितनी है, 2 रुपये है, ठीक है। आवेदन अर्जी की fees कितनी है, 2 रुपये है, ठीक है। और जब किसी अपराध से भिन्न अपराध के लिए अगर कोई परिवाद पेश किया जाता है उसकी fees कितनी है, 5 रुपये है, ठीक है। निर्णय के पहले अगर कोई गिरफ्तारी करते हो, कोई कुर्की का आदेश देते हो, उसकी fees कितनी है, 10 रुपए है। अपर्याप्त कारण से यदि किसी व्यक्ति की गिरफ्-, आप कुर्की करते हो, अटैचमेंट करते हो, तो उसकी fees भी कितनी है, 10 रुपए। रिसीवर की नियुक्ति वाले, अगर वर्तमान कब्जे का अधिकार नहीं है, रिसीवर की नियुक्ति कर देते हो तब भी fees कितनी देना है, 20 रुपए देना है, ठीक है। ये पूरी आप लिस्ट बना लेना, पाँच पाँच वाले की लिस्ट अलग बना लेना, बीस बीस वाले की अलग बना लेना, 150 रुपये वाली की लिस्ट अलग बना लेना, 80 रुपये वाले की अलग बना लेना, पूछा जा सकता है इसलिए लिस्ट अलग बना लेना। इसी के साथ हमारा जो आपका जो इस, जो आपका court fees act है 1870 वाला ये पूरा हुआ। एक पार्ट रह गया है 19 ए बी सी डी, जो 19 ए से लेके के तक का चलता है, उसको आप खुद पढ़ लेना, उसका सिर्फ सेक्शन इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ मिलते हैं, नमस्कार, शुक्रिया, धन्यवाद।